आज मैं लेकर आई हूँ बच्चों के लिए बहुत ही टेस्टी सा हेल्दी सा लंच बॉक्स, जिसे बनाना भी आसान है और ये बहुत ही ट्रेडिशनल रेसिपी है, जिसे केवल चावल के आटे से ही हम बनाकर तैयार कर लेंगे और बहुत ज़्यादा समय इसको बनाने में नहीं लगता है। तो चलिए इस टेस्टी से लंच बॉक्स को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक चावल का डो बनाएंगे। तो इसके लिए कढ़ाई में हमने डाल दिया एक चम्मच तेल, साथ में इसमें डाल देंगे दो कटोरी के लगभग पानी। अगर आप दो कटोरी पानी ले रहे हैं तब आप इसमें एक कटोरी चावल डालें, मतलब कि चावल का दो गुना पानी लेना है आपको। दो कटोरी पानी डालने के बाद थोड़ा जब गर्म हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे एक कटोरी चावल का आटा और इसको कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे जब तक कि ये एक अच्छा सा डो ना बन जाए। तो आप देखिएगा धीरे धीरे ये अच्छे आप अच्छे से ये थिक होने लगेगा और ये डो बनने लगेगा। तो आपको इसको कंटिन्यूसली ही चलाते रहना है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है आपको, जिससे कि इसमें लम्स या गुठलियाँ ना पड़ें। और साथ में इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे, जिससे कि हमारा ये जो डो है वो फीका ना लगे। और इसको अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इसमें डो बनने लगा शुरू हो गया है। तो हम इसे प्लेन ही रखने वाले हैं, क्योंकि हम इसको तड़का देंगे ना जब, तो तड़के में सारी चीज़ें ऐड करेंगे। अगर आप तड़के में भी ऐड कर देंगे और इसमें भी ऐड कर देंगे तो बहुत ज़्यादा मसाले हो जाएंगे, जिससे फिर बच्चे क्या होता है वो खाते नहीं हैं। तो ये देखिए बढ़िया सा एक डो बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे ही डो बनेगा वैसे हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो सारा पानी अच्छे से निकल जाने देना है और अच्छे से इसे डो बन जाने देंगे। ये बढ़िया सा एक डो बनकर तैयार हो गया है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। तो ये देखिए अभी ये गर्म ही है और इसे हमें गरम गरम में ही बनाना है, ठंडा नहीं होने देना है। तो बस हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लें, ऑयल लगा लें और इसकी हमें रोल टाइप के बना देना है। तो ये देखिए इस तरह से हमें रोल बनाने हैं जो कि बहुत ही ईजिली बन जाएंगे। थोड़ा सा आटे को नीट करेंगे जिससे कि अच्छा सा चिकना सा सेप हो जाए और बस हल्के हाथों से हमको इसका एक रोल बना देना है। और इसे बनाना बहुत ही ईजिली भी है। ये देखिए इस तरीके से हमें रोल बनाने हैं। तो सारे रोल हमें ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेना है। और इस डो को बनाने में पाँच मिनट का समय ही लगता है। जैसे ही पानी गर्म होता है डो तैयार होना शुरू हो जाता है। और इस तरह से फिर डो जो हमने रोल बनाया उसको बनाने के बाद इस तरह से एक स्टीमर ले लीजिए आप। और स्टीमर में जब पानी अच्छे से उबलने लगे तब कोई भी छन्नी ले लें और इसमें हमें इसको 10 मिनट के लिए स्टीम करना है। तो पाँच मिनट बनाने में, आटा डो करने में और 10 मिनट स्टीम करने में। अगर आपको ये सारे प्रोसेस करने में ज़्यादा लंबा लग रहा है तो आप इन्हें पहले से भी बनाकर रख सकते हैं और जब भी आपको खाना हो तब आप इनका तड़का लगाकर खा सकते हैं। और इसको अब हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पर। तो ये देखिए 10 मिनट में ही ये काफ़ी अच्छे से स्टीम हो जाते हैं, स्पंजी हो जाते हैं। और इनको स्टीम करना ज़रूरी होता है। कई फ्रेंड्स बोलते हैं कि आप इनको स्टीम क्यों करते हैं, तो स्टीम करने से इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट भी आता है और ये ऐसे ही बनाए जाते हैं।
अब साथ में हम इसमें एक तड़का लगा लेते हैं। तो हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें डाल देंगे ऑयल। आप घी में भी लगा सकते हैं। तड़के लगाने से इसमें एक बहुत ही बढ़िया सा स्मोकी फ्लेवर और टेस्ट आता है। साथ में इसमें डाल देंगे राई के दाने। तो एक छोटी चम्मच हमने राई के दाने ले लिए हैं। साथ में इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच के लगभग जीरा। टेस्ट के हिसाब से इसमें आप डाल दें करी लीव्स, मिर्च, और अगर आप प्याज वगैरह भी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ। और इनको हमें अच्छे से भून लेना है। जैसे ही ये भून जाए ना, तब हमने इसमें ऐड कर दिए हमारे ये चावल के स्टीम किए हुए फरे। इनको चावल के फरे ही कहे जाते हैं। और अगर आपके बच्चे बाहर का पास्ता वगैरह पसंद करते हैं तो आप इस तरह की बनाइए, बच्चों को बहुत पसंद भी आता है, हेल्दी होता है और घर में बना हुआ होता है। थोड़ा सा हमने नमक डाला है जिससे कि फीकापन ना लगे और बहुत अच्छे से हमें इसको टॉस कर लेना है। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, बस हल्का सा इसमें देखिए गोल्डन गोल्डन कोटिंग सी आ गई है ना, बस इतना ही हमें इसे कुक करना है। तो ये भी प्रोसेस हो जाता है दो मिनट के अंदर। जैसे ही आपकी कढ़ाई गर्म हो, तड़का वाला सामान डालना है और बस इसे अच्छे से तड़का लगा देना है। और लंच बॉक्स में पैक करने के लिए एकदम रेडी हो चुका है। ये ठंडे होने के बाद भी बहुत लाजवाब लगते हैं। इसके साथ मैंने रख दिया है यहाँ पर बनाना चिप्स। इसकी जगह पर आप टोमेटो सॉस रख सकते हैं, ग्रीन चटनी बनाकर रख सकते हैं, या आपके बच्चों को मेयोनीज़ वगैरह पसंद हो तो वो आप दे सकते हैं। तो ये देखिए आज का लंच बॉक्स बहुत ही हेल्दी वे पे तैयार हो चुका है। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और जिनको ये बनाना बहुत पसंद है वो भी कमेंट बॉक्स पर बताइएगा, क्योंकि ये बहुत ही ट्रेडिशनल और बहुत पसंद करने वाली रेसिपी है। तो क्यों ना इस तरह की रेसिपी बच्चों को रखें जो बच्चे खाएं भी और ट्रेडिशनल भी हो। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching. अगर आपके बच्चे रोटी नहीं खाते हैं तो बस इस रेसिपी के बाद वो रोटी खाना बिल्कुल शुरू कर देने वाले हैं। तो यही रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे हम रोटी से ही बनाने वाले हैं। तो आप इस तरह से कोई भी ताज़ी बासी रोटी ले सकते हैं। लंच बॉक्स में ले रहे हैं तो आप ताज़ी रोटी का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर देखिए फ्रेश रोटी होती है ना तो वो टूटती नहीं है। तो इस तरह से हमने इस तरह से रोल बनाकर इसको हमें अच्छे से काट लेना है। तो इसके हमें नूडल्स मिल जाएंगे, तो ये रोटी नूडल्स बन जाते हैं। और अगर आपके बच्चे रोटी नहीं खाते हैं और आपको उनको रोटी भी खिलाना है, हेल्दी भी देना है, तो आप इस तरह से उनको बनाकर दे भी देंगे और उनको पता भी नहीं चलने वाला है कि ये आपने उन्हें क्या बना कर दिया। और अगर आपके घर में बहुत सारी रोटियां भी बनी हुई हैं और आपका खाने का मन नहीं कर रहा है तो बस आप इस तरह से इनको बनाकर देखिए, तो आप सारी रोटियां ख़त्म भी हो जाएंगी और आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको लगेगा कि शायद थोड़ी रोटी और होती। तो ये देखिए बढ़िया से रोटी के नूडल्स जो है वो रेडी हो चुके हैं।
तो जितनी भी रोटियां हों आपके पास, आप इस तरह से इनको कट कर लें। अब एक पैन कढ़ाई में हम लेंगे ऑयल। तेल गरम होते ही हम इसमें डाल देंगे एक बारीक कटी हुई मिर्च, साथ में डाल देंगे करी पत्ते जो कि ऑप्शनल है, इससे और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इनको अच्छी तरह से हम तड़क जाने देंगे। साथ में डाल देंगे दो बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। तो सब्जी का ऑप्शनल आप अपने ऊपर कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने शिमला मिर्च को अच्छे से सौते कर लेना है। बहुत ज़्यादा हमें कुक वगैरह नहीं करना है, हल्का सा सॉफ्ट हो जाए और हल्का क्रंचीनेस रहनी चाहिए। शिमला मिर्च को खोने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो बारीक कटे टमाटर और इन्हें भी बहुत अच्छे से हमें भून लेना है। तो आप चाहें तो इसमें गाजर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, प्याज वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, साथ में इसमें डाल देंगे टोमेटो सॉस दो चम्मच के लगभग, क्योंकि हम इसमें चाइनीज़ नूडल बनाने वाले हैं रोटियों का, इसलिए सारे सॉसेस डालेंगे। एक छोटी चम्मच डाल दिया हमने यहाँ पर सोया सॉस। तो आप यहाँ पर विनेगर वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ। और अच्छे से सॉस के साथ सारी सब्जियों को मिक्स कर लेना है। तो अच्छे से सारी चीज़ें जब मिक्स हो जाएंगी हमारी, तब हम इसमें डाल देंगे रोटी नूडल्स। आप एक बार इन्हें बनाकर तो देखिए, आपको इतनी टेस्टी, इतनी लाजवाब लगने वाली है ना कि आप हर बार ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे। और अब रोटी के साथ सारे सॉसेस को हमें मिक्स कर देना है। और बहुत ज़्यादा कुकिंग प्रोसेस इसमें बिल्कुल भी नहीं है, बस रोटियों को कट करना है, सब्जियों को सौते करना है सॉसेस के साथ में, और बस दोनों को मिक्स कर देना है और ये रोटी नूडल्स जो हैं वो रेडी हो जाएंगे। अगर आपको बहुत ज़्यादा लिक्विडी सॉस नहीं पसंद तो आप थोड़ी कम कम क्वांटिटी में सॉस डाल के भी बना सकते हैं, लेकिन अगर जैसे मैंने बताया वैसे बनाएंगे ना तो ये रोटी बहुत ही लाजवाब, सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी लगती हैं। ठंडा लंच बॉक्स होने के बाद भी ये रोटी नूडल्स बहुत ही यम्मी लगता है बच्चों को। तो सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। बहुत ओवर मिक्सिंग नहीं करना है क्योंकि रोटियां भी हमारी सॉफ्ट होती हैं। और ये देखिए इस तरीके से रोटी का हमारा जो लुक है बिल्कुल चेंज हो गया, बहुत ही हेल्दी भी हो गया और खाने लायक भी हो गया। तो अगर आपको रोटी खाने का मन नहीं कर रहा है तो आप इस तरीके से ये रोटी नूडल्स एक बार घर पर बना कर दे सकते हैं, बच्चों को दीजिए, बहुत पसंद आता है। तो ये देखिए आज का हमारा लंच बॉक्स तैयार हो चुका है, जो कि बहुत ही यमी और रोटियों से बना हुआ है। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह की और आसान, टेस्टी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.
आज हम बनाने वाले हैं बच्चों के लिए एक ऐसा लंच बॉक्स जो हर दिन ले जाना पसंद करेंगे। सब्जियों से भरा हुआ बहुत ही टेस्टी चटपटा सा ये सैंडविच की रेसिपी है, जिसे आप बनाना भी पसंद करेंगे और बच्चों को बहुत पसंद भी आती है। तो इसके लिए हमने लिया है यहाँ पर एक पैन, इसमें लेंगे दो टेबल स्पून बटर, साथ में लेंगे एक टेबल स्पून ऑयल जिससे कि बटर ना जले। साथ में इसमें डाल देंगे सात से आठ लहसुन चॉप करके। दो यहाँ पर मैंने ग्रीन चिली लिया है, बिल्कुल बारीक चॉप करके इन्हें अच्छे से भून लेना है। लहसुन से इसका जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आने वाला है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे एक बड़े साइज़ का बारीक चॉप किया हुआ प्याज। इसे हमें ट्रांसपेरेंट होने तक कुक करना है। बहुत ज़्यादा कलर वगैरह चेंज नहीं करना है, बस इतना कि हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाए और कच्चापन निकल जाए। प्याज का कच्चापन हमारा निकल चुका है, ये देखिए बढ़िया सी प्याज भुन गई है हमारी। जब प्याज हमारी भुन जाएगी तब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम ऐड करने वाले यहाँ पर हमने ये गाजर ली है, इसे भी हमने एकदम बारीक चॉप की है। तो यहाँ पर हमने शिमला मिर्च ली है दो बारीक चॉप करके, गाजर एक ली है हमने और शिमला मिर्च दो मीडियम साइज़ की। आप यहाँ पर अपनी मनपसंद कोई भी सब्जियों का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जैसे कि गोभी, कैबेज या जो भी आप चाहें। सब्जी को बहुत अच्छे से भूनना है, बहुत कुक नहीं करना है, या क्योंकि अगर आप इसको बहुत ओवर कुक कर लेंगे तो उतना बढ़िया टेस्ट नहीं आएगा। साथ में इसमें डाल देंगे दो से तीन टेबल स्पून फ्रोज़न मटर। अगर आपके पास फ्रेश मटर है तो आप बॉईल करके लें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। सारी सब्जियों को हमें ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है। अब हम इसमें डाल देंगे ये बारीक किए बिल्कुल चॉप टमाटर। तो यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं। सब्जियों के साथ में हम इन्हें भी भून लेंगे। टमाटर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम ज़्यादा जितना आपको डालना उस हिसाब से आप डाल दें। सारी सब्जियाँ बहुत अच्छे से जब हमारी भुन जाएंगी तब हम इसमें लास्ट में डाल देंगे बॉईल किए हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने ये चार उबले हुए आलू लिए हैं, इसे भी हम इसमें डालकर अच्छे से भून लेने वाले हैं। तो ये एक ऐसी सैंडविच है कि जिसे आप कभी भी बना सकते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आती है। साथ ही इसमें ढेर सारी सब्जियां हैं जो कि हमने बारीक चॉप करके डाली हैं। तो जो बच्चे सब्जियां वगैरह नहीं खाते हैं उनके लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी है ये। तो बढ़िया सा आलू भी हमारा भुन गया है। अब हम इसमें डालने वाले हैं दो tablespoon Kashmiri red chilli powder, दो टेबलस्पून पाव भाजी मसाला, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने पाव भाजी मसाला इस्तेमाल किया है, काश्मीरी रेड चिली पाउडर इस्तेमाल किया है, क्योंकि हम ये सैंडविच बनाने वाले हैं पाव भाजी मसाला वाले। तो हम इसमें हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और धनिया पाउडर बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। इन मसालों को डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि पाव भाजी में ऑलरेडी सारे मसाले होते हैं। मसाला हमने बहुत अच्छे से भून लिया है, मसाला हमारा तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर लेंगे ये ब्रेड।
और अब आप चाहे तो इस ब्रेड में बटर, सॉस या फिर कोई चटनी भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर इस मसाले को ही लिया है और इस मसाले को भी हम इसमें अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो आप जितनी ब्रेड की बनाना चाहे उतनी ब्रेड की यहाँ पर आप सैंडविच बना सकते हैं। पाव भाजी मसाले से बनी हुई ये सैंडविच बहुत ही यमी और टेस्टी लगती हैं। ठंडे मसाले होने के बाद भी ये बहुत ही ज़्यादा स्वाद लगता है, क्योंकि लंच बॉक्स ठंडा हो जाता है ना, तो ठंडा होने के बाद भी ये बहुत ज़्यादा यमी लगता है। जैसे कि मैंने इसे ब्रेड के साथ बनाया है, आप चाहें तो पाव के साथ भी दे सकते हैं। दोनों ब्रेड में हमने बहुत अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। ऊपर से लगा देंगे इसमें एक चीज़ की स्लाइस। आप अपनी मनपसंद कोई भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों में ही मैंने एक एक लगा दी है। अब उसके ऊपर से एक ब्रेड और लगा देंगे और अब हम इसे तवे में सेक लेंगे। तो आप तवे में, ग्रिल पैन में या फिर ग्रिलर में भी आप इन्हें सेक सकते हैं। दोनों को अच्छे से दबा देंगे हम और अब हम इसे तवे में अच्छे से रख देंगे सेकने के लिए। तो मैं यहाँ पर ये जो पैन होता है ना, ग्रिल पैन तवे वाला, वही वाला इस्तेमाल करूँगी। इससे इसमें बहुत बढ़िया डिज़ाइन भी आएगी और देखने में और भी ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो मैंने ये ग्रिल पैन लिया है, इसमें डाल दिया है बटर। आप नॉर्मल कोई भी तवा ले सकते हैं, लोहे का, नॉन स्टिक या फिर जो भी आपको लेना हो। आप इन्हें एयर फ्राई भी कर सकते हैं। तो ये टोटली ऑप्शनल है कि आप इसे कैसे बनाना चाहते हैं। बटर लगाकर, ऑयल लगाकर, घी लगाकर, जैसे चाहे वैसे आप इन्हें सेक सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर बटर को बहुत अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब हम इसमें रख देंगे हमारे सैंडविचेस। एक एक मिनट ही लगता है इनको अच्छे से सेकने में, एक तरफ से एक मिनट और एक तरफ से एक मिनट। तो पूरे प्रोसेस में आपको कम से कम पाँच से छः मिनट लगेगा पाव भाजी मसाला बनाने से लेकर इस सैंडविच के तैयार होने तक। सारी सब्जियाँ अगर आपके पास पहले से बॉयल है तो दो ही मिनट में सारा मसाला तैयार हो जाएगा। आपके पास एक आइडिया और भी है, अगर आपके पास लेफ्ट ओवर सब्जी बची हुई है तो आप उसमें पाव भाजी मसाला डालकर भी सेम प्रोसेस से ये मसाला बना सकते हैं, जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो ये देखिए, एक तरफ से बहुत अच्छे से सेक गया है, दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। और एक क्यूब बटर का हमने फिर से डाल दिया है, जिससे कि बढ़िया सा बटर वाला टेस्ट आए ब्रेड में। और दोनों ही तरफ से हमने इसे अच्छे से सेकना है। इस तरह की चीज़ें बच्चों को बहुत पसंद आती है। ऐसा नहीं कि आप इन्हें केवल लंच बॉक्स में दे सकते हैं, आप इन्हें सुबह शाम की भूख में जब बच्चों को कुछ चटपटा और कुछ बाहर का खाना होता है ना, तब आप इस तरह की चीज़ें बच्चों को घर पर बनाकर दे सकते हैं, जो कि हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और साथ में घर पर बनी हुई हैं। तो ये देखिए, दोनों ही तरफ से बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं, क्रिस्प हो गए हैं। इन्हें निकाल लेते हैं बाहर। अब आप चाहे तो इन्हें होल ही सर्व कर सकते हैं या फिर आप इन्हें कट कर लें। तो मैं यहाँ पर एकदम एक ब्रेड से चार पीसेस करने वाली हूँ, क्योंकि लंच बॉक्स में क्या होता है ना कि खाते बच्चों से बनता नहीं है और वो सारी चीज़ें बिखा बिखरा देते हैं। तो मैं यहाँ पर छोटे-छोटे बाइट साइज़ में कर लूँगी कि जिससे कि बच्चों को हैंडी करते भी बने, खाते भी बने और उनका टिफ़िन बॉक्स भी मैसी ना हो। तो ये देखिए, बहुत ही बढ़िया सा हमारा ये जो सैंडविच है बना हुआ है।
तो अच्छे से हमने इसे कट कर लिया है। आप भी अपने मन अनुसार जितना पीसेस करना चाहें कर सकते हैं। सारे ब्रेड्स को हम इसी तरह से कट कर लेंगे। तो ये देखिए तैयार है हमारा आज का बहुत ही टेस्टी यमी सा पाव भाजी सैंडविच। मैंने इसे सॉस के साथ दिया है। आप अपने बच्चों को चटनी के साथ, सॉस के साथ, दही के साथ, ग्रीन चटनी के साथ या फिर मेयो के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये आज का लंच बॉक्स पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। कमेंट बॉक्स पर बताइएगा कि मैं नेक्स्ट वीडियो क्या लाऊं। Thank you, thanks for watching. Bell icon दबाना ना भूलें। आज बनाएंगे बच्चों के लंच बॉक्स के लिए एकदम अलग और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी जो सभी को बहुत पसंद आती है और इसे हम बनाएंगे बहुत ही इंस्टेंट तरीके से। तो आज हम बनाने वाले हैं पाव भाजी की रेसिपी, क्योंकि बच्चों को हमेशा कुछ अलग चाहिए होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन या कढ़ाई, इसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून बटर, साथ में दो चम्मच हमने यहाँ पर ऑयल भी लिया है जिससे ये जले ना। साथ में इसमें डाल देंगे सात से आठ लहसुन चॉप करके, दो से तीन यहाँ पर ग्रीन चिली चॉप करके और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। अब यहाँ पर मैंने ये एक बड़े साइज़ का प्याज बिल्कुल बारीक चॉप करके लिया है, इसे भी अच्छे से भूनना है। प्याज का कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, हल्का गुलाबी हो जाए बस इतना ही। तो आप इसे भी अच्छे से भून लें। अब आप देख सकते हैं प्याज का कलर हमारा एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया, हल्का गुलाबी सा हो गया है। इतना ही हमें इसे कुक करना है, बहुत ज़्यादा रेड कलर नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी की चीज़ें। तो हमने यहाँ पर ये दो गाजर ली है बिल्कुल बारीक चॉप करके, साथ में हमने दो छोटे साइज़ की शिमला मिर्च भी बारीक चॉप करके ली है, इन्हें भी बहुत अच्छे से भूनना है। ये पाव भाजी के लिए आपको पहले से कोई प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। बस आप सारी सब्जियों को चॉपर से चॉप कर लें और बस इसे इस तरह से इस्तेमाल कर लें। सारी सब्जियों को बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है हमको, बस इसका कच्चापन निकल जाए बस इतना ही। साथ में इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर मटर। तो मटर मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून के लगभग लिए हैं। ये फ्रोज़न मटर है तो इसमें ज़्यादा कुकिंग प्रोसेस नहीं करनी पड़ेगी। अगर आपके पास फ्रेश या कच्चा है तब आप उसे बॉईल करके लाएँ। तो इसे भी बहुत अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर लेंगे ये दो बारीक कटे हुए टमाटर। तो हमने सारी चीज़ों को चॉपर से चॉप कर लिया है। चॉपर से चॉप करने से ये जल्दी से इसका जो कुकिंग प्रोसेस है फटाफट से होता है और बहुत जल्दी से कुकिंग भी हो जाती है। तो टमाटर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिए हैं और इसे भी साथ में अच्छे से मिक्स कर लिया है। सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें बॉईल किए हुए आलू भी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिन्हें पहले ही बॉईल करके और इनका छिलका उतार लिया और हाथों से मैश कर लिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से भूनना है हमको दो से तीन मिनट के लिए। सब्जियाँ हमारी धीरे धीरे कुक होती ही रह रही हैं क्योंकि सारी सब्जियाँ बहुत ही बारीक हैं और बहुत ही अच्छे से कुक हो गई हैं। आलू एकदम लास्ट में ही डालना है हमको सबके साथ में।
अब इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर दो टेबल स्पून भर कर काश्मीरी रेड चिली पाउडर, दो टेबल स्पून पाव भाजी मसाला और साथ में स्वाद अनुसार नमक। तो हम इसमें पानी डालने वाले हैं, इसलिए हम इसमें नमक की क्वांटिटी उस हिसाब से ऐड कर रहे हैं। तो अब इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है, सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है हमको। और इसके बाद जब ये भून जाएगा तब हम इसमें पानी की क्वांटिटी ऐड करेंगे। सब्जियों के साथ सारे मसाले हमारे मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो आपको जितनी ग्रेवी पसंद हो उस हिसाब से आप पाव भाजी के लिए पानी रख सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ये पाव भाजी बनकर तैयार होती है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। मतलब बेसिकली इसमें जितने इंग्रेडिएंट इस्तेमाल होते हैं वो मैं हमने सारे ही डाले हैं। आप इसमें गोभी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं या फिर जो भी सब्जियां आपको पसंद हो। पानी की कंसिस्टेंसी उस हिसाब से रखें कि ये थोड़ा थिक भी रहे और बहुत ज़्यादा इसमें लिक्विड फॉर्म भी ना रहे। तो ये देखिए बढ़िया से हमने अभी पानी डाल दिया है क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी बॉइलिंग भी करनी है हमको। अब इसको हम ढक देंगे और पाँच से आठ मिनट के लिए इसको हम कुक होने देते हैं। सब्जियां पहले ही हमारी कुक हो चुकी हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा हमको ओवर कुक नहीं करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसमें उबाल आ रहा है, ग्रेवी बहुत बढ़िया है, कलर भी है बहुत ही शानदार आ रहा है। हमने इसमें कोई भी फूड कलर ऐड नहीं किया, ना ही हमने इसमें बीट रूट डाला है। अब इसको इस तरह से मैसर से हल्का सा मैश कर दे जिससे कि सारी सब्जी अच्छे से एक सार हो जाए। तो बहुत ज़्यादा मैशी हम नहीं करने वाले हैं क्योंकि हमको इसी तरह से पसंद है। अगर आपको बहुत ज़्यादा पेस्ट वाला पसंद है तो आप सारी सब्जियों को चाहे तो ग्राइंडर या चॉपर से चॉप भी कर सकते हैं। जब जो सीधे चॉप किया जाता है उससे भी चॉप कर सकते हैं या फिर कुकर में भी एक सीटी लगाकर इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा मैसी पसंद है तो। वरना आप इस तरीके से बनाइए, इसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है और ये बनती भी बहुत जल्दी से है। तो हमने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। अब लास्ट में डाल देंगे चॉप किया हुआ धनिया। अब आप इसको बनाकर रख लीजिए और बस पाव को सेकिए और हमारी पाव भाजी बनकर तैयार हो जाएगी। तो कभी-कभी बच्चों के लंच बॉक्स में अगर आप इस तरह की रेसिपीज़ रखेंगे ना तो वो बहुत खुश हो जाते हैं। बच्चों के साथ-साथ आप इसे हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये पाव ले लिए हैं, आप अपने मनपसंद कोई भी पाव ले सकते हैं। इसको बीच से हम कट करेंगे क्योंकि हम इसे सेकने वाले हैं। तो थोड़ा सा सेकने से और भी ज़्यादा ये टेस्टी हो जाता है। तो मैंने इस तरह से बीच से इसे कट कर लिया है। यहाँ पर हमने अब लिया है एक पैन, इसमें हम डाल देंगे बटर, साथ में डाल देंगे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला, बिल्कुल थोड़ी सी काश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे, ऑप्शनल है ये। साथ में हमने इसमें धनिया भी डाली हुई है चॉप करके और मिक्स करके इस तरह से पाव डाल दिया है। वो वाली वीडियो स्किप हो गई है तो आप धनिया डालकर इस तरह से पाव को डाल दें और इसको दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेक लेना है। इसमें हम नमक नहीं डालेंगे क्योंकि पाव में ऑलरेडी नमक होता है और फिर इस तरह से बहुत ज़्यादा सॉल्टी हो जाएगा तो आप नमक स्किप कर सकते हैं। और इसको दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेक लेना है। बटर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको जितना इस्तेमाल करना उस हिसाब से।
और ये देखिए, बढ़िया से हमारे मसालेदार पाव भी हो चुके हैं एकदम रेडी। अगर आपको चीज़ वगैरह इसमें डालनी है तो आप डाल सकते हैं, क्योंकि आजकल हर चीज़ में चीज़ डाली जाती है। मैं यहाँ पर स्किप कर रही हूँ। और देखिए, बढ़िया से हमारे मसालेदार पाव जो है वो रेडी हो चुके हैं। तो आप लंच बॉक्स के लिए बनाएं, ब्रेकफास्ट के लिए बनाएं, हस्बैंड्स के लिए बनाएं या फिर कभी भी बनाएं, आप बहुत ही ईजिली इन्हें बना सकते हैं। तो ये देखिए, आज का बहुत ही स्ट्रीट स्टाइल हमारा लंच बॉक्स हो चुका है तैयार। अब कुछ लोग कहेंगे कि लंच बॉक्स में ये सब कौन रखता है, तो आप ये सैटरडे के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, क्योंकि उस दिन हाफ डे होता है। और ये देखिए, बहुत ही यम्मी सा हमारा लंच बॉक्स होता है, हो चुका है तैयार। आप इसे घर पर भी बना सकते हैं बिना लंच बॉक्स के भी। बच्चों को इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद होती हैं। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन दबा लें, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन आपको मेरे फटाफट से मिल जाएं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching. आज बनाएंगे बच्चों के लिए एक ऐसा लंच बॉक्स जो ठंडा होने के बाद भी उतना ही टेस्टी लगेगा जितना कि गर्मा गर्म में लगता है, और बहुत ही यूनिक भी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए पैन में ले लेंगे दो चम्मच के लगभग बटर। बटर को गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे काश्मीरी रेड चिली पाउडर, साथ में डाल देंगे पाव भाजी मसाला और साथ में डाल देंगे चॉप किया हुआ धनिया पत्ता। जब सारी चीज़ें अच्छे से हल्का सा थोड़ा सा भुन जाएंगे ना, तब हम इसमें डालेंगे एक मेन इंग्रेडिएंट, तो वो है हमारी पाव भाजी का। पाव भाजी में जो हमने भाजी बनाई हुई होती है ना, वो अगर आपके पास ये ना हो तो आप उबले हुए आलू को हल्का सा पानी में उबाल लें और उसमें पाव भाजी मसाला डालकर भी आप इसे ले सकते हैं, या फिर आप इसी मिक्सचर में आलू और टमाटर को भी डालकर इस तरह से भून लें और ये सारी चीज़ें जो हमने पहले डाली है उसी के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। थोड़ा सा हमने नमक डाला है क्योंकि हम इसमें डालने वाले हैं कुक्ड किए हुए राइस, तो नमक कम ना पड़ जाए। पाव भाजी मसाले को सारी चीज़ों के साथ अच्छे से हमें मिक्स करना है और हल्का सा इसे भून लेना है। सारी चीज़ें हमारी बहुत अच्छे से कुक हो चुकी हैं, पहले से ही कुकड हैं और हल्का सा इसमें और भी स्मोकी फ्लेवर आ गया है। अब यहाँ पर हमने ये बॉईल किए हुए राइस लिए हैं। तो जो तवा पुलाव मिलता है ना मार्केट में, पंजाबी स्ट्रीट या फिर आप मुंबई वगैरह में जाएंगे या फिर आजकल कभी भी कहीं भी आपको मिल जाते हैं ये पाव भाजी वाला मिक्स वाला पुलाव, जिसे हम तवा पुलाव कहते हैं। तो बस ये वही बनकर तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास पाव भाजी है तो आप उसका इस्तेमाल करके बना सकते हैं, और नहीं है तो जैसे मैंने आपको बताया कि जब हमने सारे मसाले मिक्स किए और उसके बाद आलू टमाटर को भी अच्छे से साथ में भून लें, थोड़ा पानी डाल लें, ग्रेवी जैसा बन जाए, तब आप इस तरीके से ये ग्रे-, ये जो हमारे राइस है कुक्ड किए हुए वो आप उसमें डाल दें और इस तरह से इसको सभी में मिक्स कर दें। हल्का सा हम इसको टॉस कर लेंगे अच्छे से और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे।
तो आप देखेंगे कि बहुत ही इंस्टेंटली हमारा तवा पुलाव बनकर तैयार हो जाएगा। ये इतना फ्लेवरफुल होता है ना कि ठंडा होने के बाद भी बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। बच्चों को इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद आती हैं। तो अगर आप राइस से रिलेटेड कोई आप टिफ़िन बॉक्स रखना चाहते हैं तो इस तरह से रख सकते हैं। ऐसा नहीं कि इस लंच बॉक्स को आप केवल बच्चों को ही, बच्चों को ही दे सकते हैं। आप इसे हस्बैंड के टिफ़िन में, बड़ों के टिफ़िन में या फिर घर के लिए भी बना सकते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे लंच बॉक्स में पैक कर देंगे। आप चाहे तो इसके साथ बूंदी का रायता या फिर ग्रीन चटनी भी सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी हमारा ये आज का लंच बॉक्स हो चुका है रेडी। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी, सभी को पसंद आने वाला है ये। तो आप भी अपने घर पर बनाइएगा और बच्चों के लंच बॉक्स में पैक करके ज़रूर दीजिएगा, ये उन्हें बहुत पसंद आने वाला है। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक किया करिए और कमेंट पर भी बताइए कि मैं नेक्स्ट वीडियो क्या बनाऊं। Thank you, thanks. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ घर में रखे हुए इंग्रेडिएंट से बनने वाला बहुत ही टेस्टी बच्चों को पसंद आने वाला लंच बॉक्स की रेसिपी। इसे आप लंच बॉक्स में तो रख ही सकते हैं, साथ ही साथ आप इसे कभी भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते या लंच बॉक्स को बनाने के लिए हमने कढ़ाई में लिया है एक चम्मच ऑयल। तो आप कम ज़्यादा अपने क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। तो यहाँ पर अब हमने ले लिया है एक कटोरी पानी और आधा कटोरी और लेंगे, तो मतलब डेढ़ कटोरी के लगभग हमने पानी लिया है। और इसमें हम डालेंगे एक कटोरी चावल का आटा। तो आप अगर एक कटोरी चावल का आटा ले रहे हैं तो डेढ़ से दो कटोरी के लगभग पानी डाल दें। जैसे ही पानी हमारा गर्म हो जाए तब हम इसमें चावल का आटा जो है वो ऐड कर देंगे और इसको अच्छे तरह से मिक्स करेंगे। इसी में हम साथ में थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे, जिससे कि बाद में ये बिल्कुल भी फीका ना लगे। और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करते जाएंगे कंटिन्यूसली, जिससे कि कोई भी लम्स या गुठली ना पड़े। तो ये देखिए थोड़ा सा नमक भी हम इसमें डाल देंगे और इसको कंटिन्यूसली हम चलाते रहेंगे। इसको बनाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। आप इसको 10 मिनट के अंदर ही बना लेंगे, क्योंकि इसको जल्दी से मिक्स करना है, बस इतना ही हमको इसमें काम करना है। तो चावल के आटे को पानी और नमक को अच्छे से हमें मिक्स कर देना है और इसका एक सॉफ्ट सा डो लगा देना है। तो बहुत कम पानी नहीं डालना है हमको, नहीं तो क्या होगा कि इसकी लम्स या फिर गुठलियाँ पड़ जाएंगी जो फिर खाने में अच्छी नहीं लगती। और इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे जब तक कि ये एक डो जैसे ना बंध जाए। तो देखिए ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है, एकदम एक डो जैसे बन गया है। अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो अभी ये गर्म है और हमें गरम-गरम में ही इसका इस्तेमाल कर लेना है। तो आप हाथों से चाहे एक बार और मिक्स कर लें, हाथों में पानी लगा लें या फिर ऑयल लगा लें, पानी से ये ज़्यादा अच्छे से बनेंगे। और अब हम इसके जैसे छोटे-छोटे पास्ते वगैरह बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे। तो ये चावल के आटे के बने हुए बहुत ही टेस्टी से पास्ता हमारे घर पर बन जाएंगे। सिंपल से एकदम छोटी सी लोई लेनी है, इस तरह से बॉल बनानी है और हाथों से हमें इसमें एक डिप बना देनी है, मतलब प्रेस कर देना है ये।
तो इस तरीके से इसमें एक शेप बन जाएगा। आप इसे चाहे तो नूडल्स जैसे बना सकते हैं या फिर अपने मनपसंद किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो बस हल्का सा पानी लगा लें और एकदम छोटी सी बॉल ले लें और इसमें हमें डिप लगा देनी है बस। तो ये हमारे बहुत ही अच्छे टेस्टी से पास्ते बन जाएँगे जो कि चावल के आटे के बने होंगे और घर पर बने होंगे तो ये हेल्दी भी हैं। इस तरीके से सारी बॉल्स हमें बनाकर तैयार कर लेना है। अब यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें हम इस तरह से एक छन्नी लगा देंगे और इसको ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। जब ये अच्छी तरह से पक जाए, स्टीम हो जाए, पानी बढ़िया से उबलने लगे तो अब गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दें और इसमें हमने सारे पास्ते जो बनाकर रखे हुए हैं ना, वो सारे इसमें लगा देंगे और इसको केवल 10 मिनट के लिए हमें कुक करना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर स्टीम करेंगे। अगर आपको लगता है कि सुबह सुबह ये बहुत ज़्यादा लंबा काम हो जाएगा, तब आप इन्हें पहले से बनाकर रख लें और जब बस तड़का लगाना हो तब आप इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए बढ़िया से हमारी ये 10 मिनट के अंदर स्टीम हो जाते हैं। आप हाथों से टच करेंगे ना, स्टिक नहीं लगेगा और बहुत ही सॉफ्ट रहेगा। तो ये बहुत अच्छे से तैयार हो गए हैं, इन्हें बाहर निकाल लेंगे। अब इसमें एक बढ़िया सा तड़का देने के लिए हमने कढ़ाई में ले लिया है ऑयल। तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार तेल ले सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे चॉप की हुई एक ग्रीन चिली, तो आप अब बच्चों के हिसाब से ले सकते हैं। करी लीव्स डाल देंगे जो कि ऑप्शनल है, इससे बढ़िया टेस्ट आता है। साथ में एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्च भी हमने डाल दी है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा कुकिंग नहीं करना है हमको। अगर आपको ऑयल ज़्यादा लग रहा है तो आप ऑयल थोड़ा कम कर लीजिएगा। अब यहाँ पर हमने एक बारीक चॉप टमाटर ले लिया है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इसमें अपने अनुसार प्याज डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं, जो वेजिस आपको पसंद हो वो आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब थोड़ा सा नमक डाल देंगे जिससे कि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाए। सारी चीज़ों को अच्छे से हमें कुक कर लेना है। जब टमाटर हमारे बहुत अच्छे से गल जाएँगे तब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच टोमेटो सॉस। आप यहाँ पर हर तरह के सॉसेस डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर केवल टोमेटो सॉस का इस्तेमाल किया है और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से काफ़ी बढ़िया सा सॉस लगता है और आप ये ना सोचें कि इसमें बहुत ज़्यादा ये लिक्विड ही सा हो गया है। जब आप इसे लंच बॉक्स में रखेंगे और जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब ये लिक्विड जो है बहुत अच्छे से इसमें लिपटा रहता है और बढ़िया सा स्वाद देता है। सॉसेस तैयार होने के बाद हमने इसमें डाल दिया हमारे स्टीम किए हुए पास्ते। तो मार्केट से पास्ता तो हम हमेशा बनाते ही हैं, लेकिन बच्चों को अगर आप इस तरह से बनाकर देंगे ना तो ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो हमने इसको भी अच्छे से मिक्स कर देना है। सारा प्रोसेस हमने हाई फ्लेम पर किया है, तो आप अपने हिसाब से फ्लेम बढ़ा घटा सकते हैं और इसको अच्छे से हम कुक होने देंगे दो मिनट के लिए। लास्ट में थोड़ा सा हम तिल डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, इससे थोड़ा देखने में और भी लुकवाइज लगता है।
और इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो ये जो लंच बॉक्स है ना, अगर आप बच्चों को देंगे तो उन्हें तो बहुत पसंद आता ही है, लेकिन अगर आप, आपने भी एक बार इसे बनाकर खा लिया ना तो आप बाहर के सारे पास्ते भूल जाएंगे और इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पास्ता तो बनाया ही है, साथ में मैंने रखा है केले की चिप्स। आप इसकी जगह पर और कुछ भी रख सकते हैं जो आपको पसंद हो। और इस तरह से हमने ये पास्ता को भी असेंबल कर दिया है। तो झटपट से बनने वाला ये लंच बॉक्स है जो बच्चों को पसंद आता है, बनाने में आसान है और घर में रखे हुए एक इंग्रेडिएंट से बनकर तैयार हो जाता है। तो अगर आपको भी ये रेसिपी थोड़ी सी भी कहीं पे पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरे लंच बॉक्स रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। इसी तरह की और भी वीडियोस मैं डेली ही डालती रहती हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, साथ ही ऑल पर क्लिक कर लें जिससे कि सारे नोटिफिकेशन आपको मेरे मिल सकें। मैं मिलती हूँ एक और इंटरेस्टिंग और टेस्टी रेसिपीज़ के साथ। Thank you, thanks for watching.